नमबर 11, स्टर्न स्क्रीच आउल अब जरा इस वीडियो को भी देख लीजिए इसे देखकर आप जरूर चौंग जाएंगे कि भला ऐसा कैसे हो सकता है कोई आखो वाला पेड कैसे हो सकता है तो जरा एक मिनट ठहरिये, ये कोई आखो वाला पेड नहीं बलकि इस पेड पर बैठा एक आउल है, जिनका नाम स्टर्न क्रीच आउल है और इसकी खास बात ये है कि जब ये किसी सूखे पेड पर बढ़ता है तो खुद को पेड में इस कदर छुपा लेता है कि दूर से सिर्प इरकी आखे ही नजर आती है और अगर कहीं इसने अपनी आखे बंद कर ली तो ये पूरी तरह से पेड में ही मिक्स हो जाता है इस हालत में किसी के लिए भी ये बता पाना बहुत ही मुश्किल काम होता है कि ये सिर्प पेड है या पेड पर कोई आउर भी बैठा है अब बात करें इसके रहने की तो सूखा हुआ पेड इसका पसंदीदा बसे रहा होता है क्योंकि सूखे पेड में ये खुद को आसानी से छुपा लेता है